नमस्कार दोस्तों, प्रतियोगिता परीक्षाओं के परिणाम में DOB क्यों दी होती है और इसके क्या नियम हैं? आप कोई भी रिजल्ट देखते हैं तो उसमें कट ऑफ के साथ साथ आगे जन्मतिथि भी दी हुई होती है। तो ये क्यों होती है और इसका क्या महत्व है, और अगर मान लीजिए जन्मतिथि दो लोगों की एक जैसी है तो फिर क्या होगा? तो हाँ, अपने चैनल के व्यूअर है योगेश जी शर्मा, इन्होंने पूछा कि ये DOB वाला जो मसला है इसको दूर करें। तो मित्रों, DOB जो है इसका तात्पर्य ये हुआ कि मान लीजिए आपके दो सौ पचासी पॉइंट चार चार अंक है, तो दो सौ पचासी पॉइंट चार चार वाले का सिलेक्शन हो रहा है, यहाँ आप देख रहे हैं जनरल में ये कट ऑफ है अभी फर्स्ट, फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर जो हिंदी का रिजल्ट है उसकी, और हर एग्ज़ाम में DOB दी हुई होती है। अब जिसके दो सौ पचासी पॉइंट चार तीन है उसका तो सिलेक्शन नहीं हुआ, क्लियर है। अब कुछ बंदे ऐसे भी हो सकते हैं एक दो तीन जिसके दो सौ पचासी पॉइंट चार चार मार्क्स है फिर भी उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। हालांकि उसको अपने मार्क्स बाद में पता चलेंगे, मगर जब देखेगा तो बड़ा अफसोस होगा। और ऐसा वाकया मेरे साथ भी हुआ था दोस्तों, दो हज़ार बारह तेरह के लगभग सेकेंड ग्रेड एग्जाम के दौरान कट ऑफ के बराबर मार्क्स, मगर DOB की वजह से इधर जो है वो मैं रह गया। यानी कि अब DOB की वजह से कैसे, जैसे मान लीजिए दो सौ पचासी पॉइंट चार चार मार्क्स वाले दो बंदे हैं, तो जिसकी DOB ज़्यादा है, मान लीजिए एक चौ चौरानवे का है और एक छियानवे का है, तो चौरानवे वाले को वो प्राथमिकता देंगे क्योंकि वो सीनियर है एज के हिसाब से और उसके ओवरेज होने के चांसेज उससे पहले बनते हैं जूनियर वाले से, इसलिए जिसकी DOB ज़्यादा होती है उसको रखते हैं। तो निश्चित रूप से देखो दोस्तों, कट ऑफ के पास जो है वो एक पॉइंट पे दो तीन लोग तो होते ही है, दो तीन भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं। अब मान लीजिए कि DOB भी एक जैसी और कट ऑफ भी एक जैसी, तब क्या करें? मान लीजिए एक व्यक्ति ए के इतने मार्क्स आ गए, उसकी जन्मतिथि है, बी के भी इतने मार्क्स आ गए, उसकी भी जन्मतिथि है, तब आरपीएससी क्या करेगी? तब दोस्तों उन दोनों की क्वालिफिकेशन देखी जाएगी। अगर मान लीजिए कोई पीजी है, एमए है, एमएससी है, या क्वालिफिकेशन में उससे ज़्यादा है, तो फिर उसको मान्यता देंगे। अब संयोग से क्वालिफिकेशन भी बराबर है तो क्या करेंगे? तब ऐसा हालांकि प्रकरण आया नहीं है, मगर सुना हुआ है कि वो अपने पिताजी जो है उनकी जन्मतिथि के आधार पर फिर निर्णय होता है। तो दोस्तों ये इसलिए जो DOB है इसका महत्व होता है। और यहाँ आप ये मान सकते हैं कि अगर कोई ऐसा बंदा रहता है तो उसको अपने आप को अनलकी नहीं मानना चाहिए कि वो सिंगल ही है। यहाँ इतने सारे जो है इन सब में एक एक दो दो तीन तीन ऐसे मिलेंगे जो कट ऑफ के बराबर ही रहे हैं।
साथ ही साथ आप ये भी नोट कर सकते हैं, देखिए कि जैसे जनरल की कट ऑफ जो है सामान्य, इसमें चौरानवे और एस टी में इक्यानवे, एस सी में एटी सेवन, ओ बी सी में नाइन्टी टू। मगर आप थोड़ी विशेष कैटेगरी देखिए आप, जैसे जैसे मान लीजिए डब्ल्यू डी महिला है, इधर आप देख सकते हैं जैसे डब्ल्यू डी तो सेवेंटी नाइन, तो ये यहाँ ज़्यादा आयु के हिसाब से, क्योंकि यहाँ कैंडिडेट थोड़े कम थे बनिस्बत इनके, तो इस हिसाब से जो है दोस्तों ये जो जन्म तिथि है वो तय की जाती है और इसका महत्व होता है। जब एक जैसे नंबर होते हैं तो जन्म तिथि जो ज़्यादा वाला है उसको प्राथमिकता दी जाती है। धन्यवाद। और कोई आपकी क्वायरी हो तो आप कमेंट करना। ओके।